बड़ी खबर से हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर हमें आई है। दिनेश गोप का सीधा कनेक्शन पाकिस्तान से मिला है, खैबर पख्तूनख्वा से लाता है वो हथियार। जी हाँ, ये बड़ी खबर है। दिनेश गोप के गुर्गे के पास से खैबर पख्तूनख्वा के हथियार मिले हैं। PLFI का सुप्रीमो दिनेश गोप, और ये अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। आमतौर पर भाकपा माओवादी जैसे संगठन के जो संपर्क है वो तो माने जाते हैं कि आतंकी संगठनों के साथ है, लेकिन PLFI जैसे संगठन का संपर्क भी अब आतंकियों के साथ हो चुका है। तो ये अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है और चिंता वाली बात है। खैबर पख्तूनख्वा जो कि पाकिस्तान का एक प्रांत है और अफगानिस्तान से लगता है वो, और एक बहुत बड़ा प्रांत माना जाता है जो कि पूरी तरीके से आतंकवादियों का गढ़ भी है, और वहां से अगर दिनेश गोप के पास हथियार पहुंचा है तो फिर मामला बहुत गंभीर। और देखिए हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से ये हथियार जो है एक विदेशी हथियार है, और, और इस हथियार के जरिए इस बात का खुलासा हुआ है कि कैसे दिनेश गोप की पहुंच, दिनेश गोप की पहुंच जो कि PLFI का सुप्रीमो है, उसकी पहुंच अब आतंकी संगठनों के साथ है, बड़े आतंकी संगठनों के साथ में है, और खैबर पख्तूनख्वा से उसके पास हथियार पहुंचे। और देखिए रॉकेट लॉन्चर, हैंड ग्रेनेड, ये तमाम चीजें, और देखिए कितने बड़े असले जो है, ऑटोमेटिक ये राइफलें होती है जो ए के फोर्टी सेवन और फिफ्टी टू से भी बढ़कर आगे है। और देखिए पोस्टर उसके पास से बरामद किया गया। ये सबसे बड़ी बात है कि उसके पास कुछ ऐसी चीजें मिली है जो साफ इशारा करती है कि अब दिनेश गोप सिर्फ Jharkhand में नहीं बल्कि बाहरी मुल्कों तक अपनी पहुंच बना चुका है। और इसका मतलब साफ है कि उसके पास ये जो पैसे होंगे शायद वो नकली नोटों के कारोबार से भी हो सकता है वो जुड़ चुका हो। और साथ ही साथ कई बार खबरें ये भी आती है कि जो नक्सली होते हैं, जो उग्रवादी होते हैं, वो आमतौर पर पैसों के लिए नशे का कारोबार भी करते हैं। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है और चौंकाने वाली बात है कि अब PLFI सुप्रीमो दिनेश गोप का कनेक्शन खैबर पख्तूनख्वा से जुड़ चुका है, पाकिस्तान से जुड़ चुका है। और देखिए कैसे उसके गुर्गे की ये तस्वीर सामने आई है और इसमें उसके पास जो हथियार आप देख पा रहे हैं ये शायद ए के फोर्टी सेवन और फिफ्टी टू से भी ज्यादा उन्नत नजर आ रहा है ये। और इस पर बाकायदा खैबर पख्तूनख्वा का लेबल भी पाया गया है, जिसका मतलब साफ है कि या तो खैबर पख्तूनख्वा जो कि पाकिस्तान का एक उत्तरी पश्चिमी प्रांत है जो अफगानिस्तान से लगता है, वहां की पुलिस या वहां की सेना या उस क्षेत्र में जो सेना होगी उनके पास होता होगा या फिर आतंकियों के पास होता होगा। और वो अगर हथियार दिनेश गोप के किसी गुर्गे के पास पाया जाता है, बाकायदा वीडियो में भी आप देख पा रहे हैं उसको, देखिए तस्वीर आप देखिए, तो फिर समझा जा सकता है। और इसलिए बार बार आप देखते होंगे कि एनआईए लगातार टेरर जो फंडिंग का कनेक्शन है कैसे वो खंगालते रहती है एनआईए। और उसी कड़ी में देखिए साफ हो जाता है कि दिनेश गोप का कनेक्शन अब पाकिस्तान से हो चला है। तो PLFI कितना बड़ा खतरा Jharkhand के लिए हो चुका है। और हमारे संपादक अनूप सोनू इस खबर पर पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उन्हीं से जानेंगे कि आखिर ऐसा हुआ कैसे होगा। PLFI का सुप्रीमो दिनेश गोप है, Jharkhand में बैठता है, वो Jharkhand के जंगलों में देखा जाता है, वो हालांकि देखा जाता है कई बार उसकी पुरानी तस्वीरें दिखती है कि काफी वो रॉयल तरीके से जिंदगी जीता है, लेकिन अब पाकिस्तान से कनेक्शन, बड़ा माजरा ये बहुत ही पेचीदा हो चला है।
देखिए पंकज, मैं दो तीन चीजें बता दूं आपको, क्लियर कर दूं कि पहली बात तो ये कि वाकई ये मामला बहुत ही चिंताजनक है, बेहद ही संवेदनशील है, खास करके Jharkhand की सुरक्षा के लिए और देश की सुरक्षा के लिए। आपने दो चीजें कही, एक की PLFI का जो संबंध है, दिनेश गोप जो सुप्रीमो है PLFI का, उसका जो संबंध है वो पाकिस्तान से है। हम इसको उलट भी कह सकते हैं कि अब पाकिस्तान का संबंध यहाँ के नक्सलियों से है, ये ज्यादा खतरनाक है।
हम्म। बिल्कुल।
ये भी हो सकता है कि वो हमारे नक्सलियों का, यहाँ जो नक्सली हैं उनका इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म।
लेकिन दोनों सूरत में खतरा हमारे सूबे को ही है, खतरा हमारे देश को ही है, खतरा हमारी सुरक्षा को ही है, खतरा हमारे लोकतंत्र को है। अब हो सकता है कि ये पाकिस्तान की साजिश हो, पाकिस्तान जिस तरीके से पैठ करना चाहता है ये उसका एक नया तरीका हो, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको पीछे ले जाना चाहूंगा।
बिल्कुल।
उल्फा उग्रवादियों से भी Jharkhand के नक्सलियों के तार जुड़ चुके हैं, ऐसी खबरें हमने दिखाई हैं।
हम्म। जी।
और उनके थ्रू विदेशी हथियार आने का मामला ये कोई पहला नहीं है, लेकिन ये जो हथियार मिला है, इससे पहले जो हथियार मिले थे वो पाकिस्तान मूल के नहीं थे, वो पाकिस्तानी हथियार नहीं थे, वो उल्फा के थ्रू बाकी देशों से कोरियाई हथियार, यूएस के कुछ हथियार वो मिले थे, उनके संपर्क होने के संकेत मिले थे। लेकिन ये मामला जो है बेहद संवेदनशील है। ये पकड़ में कैसे आया, आप देखिए, शुरुआत होती है थार जीप, मॉन्स्टर कार और बीएमडब्ल्यू से।
हम्म।
तीन लोग पकड़े जाते हैं। इन तीनों की निशानदेही पर पुलिस बिहार में छापेमारी करती है। बक्सर से तीन लोग और पकड़े जाते हैं इकसठ लाख रुपए नकद के साथ, जो हम अपनी तस्वीरों में दिखा रहे हैं। उन लोगों के पास चौदह मोबाइल बरामद हुए उन लोगों के पास से। जब पुलिस ने उन मोबाइल्स को खंगालना शुरू किया तो कईयों के मोबाइल्स में ऐस ये सारी तस्वीरें पाई गईं। तब पुलिस के कान खड़े हुए, सुरक्षा एजेंसियों के कान खड़े हुए, खंगाला गया, पूछताछ तेज हुई तो देखिए कनेक्शन कहां से कहां निकल कर आया। क्योंकि ये हथियार भारत ना तो भारतीय सेना के पास है, ना हमारे पुलिस के जवानों के पास है। आपने देखा होगा एक पोस्टर जो हमने दिखाया है, जो हथियारों के साथ रेड कलर के बैकग्राउंड पे व्हाइट कलर से लिखा हुआ है, वो खैबर पख्तूनख्वा की है। उसी से इस बात की पुष्टि होती है, यानी कि ये सारे हथियार पाकिस्तानी हैं।
अब सबसे बड़ा बात यह है, एक तरफ नक्सली, दूसरे तरफ पाकिस्तान, लेकिन तीसरा कोण जो है वो बेहद खतरनाक है, जो पाकिस्तान से हथियार लेता है और यहां के नक्सलियों को सप्लाई करता है। तो एक कोण ये भी हो गया, इनसे निपटना बेहद जरूरी है। ये लोग चंद पैसों दौलत की खातिर किस तरीके से अपने लोकतंत्र की हत्या करने से भी गुरेज नहीं आते, अपने देश को असुरक्षित करने से, अपने राज्य को असुरक्षित करने से गुरेज गुरेज नहीं करते, बाज नहीं आते। अब ये बहुत बड़ी चिंता का विषय है और मुझे लगता है कि मामला एनआईए को भी जाएगा अब, जिस तरीके से चीजें सामने
अरूप, अरूप एक चीज ये भी जानना चाहेंगे आपके पास, ठीक है कि चौदह मोबाइल पकड़े गए, तीन लोग गिरफ्तार भी हुए बिहार से, उनके पास ये वीडियो मिला, लेकिन इस वीडियो से क्या ये जानकारी मिल पाई कि जो इसमें सिर्फ तस्वीरें हैं या फिर जो लोग दिख रहे हैं वीडियो में वो दिनेश गोप के ही व्यक्ति है, या फिर इन लोगों ने एक मंशा पार रखी होगी हमें कि इस तरह के हथियार हमें भी मंगाने हैं, मतलब ये पुष्टि आखिर पुलिस ने की है क्या ऐसी?
आई। देखिए पंकज, सबसे बड़ी बात यह है कि दो तीन चीजों को सम, समझने की जरूरत है।
हम्म।
एक तो ये कि जो वीडियो हम दिखा रहे हैं, पहले हमारे पास पोस्टर्स आए थे, तो हथियार के पोस्टर्स तो कहीं से आ सकते हैं, तस्वीरें कहीं से आ सकती हैं, कहीं की भी ली हुई।
हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
आजकल सोशल मीडिया के ज़माने पर हो सकता है कि पाकिस्तान की भी तस्वीरें हैं वो, लेकिन जब ये वीडियो हाथ लगा, ये शख्स जब हाथ लगा, तो ये शख्स जब हाथ लगा तो ये साफ हो गई बात कि एक तो ये ऐसे हथियारों का इस्तेमाल यहां नहीं होता है और इस पर मुहर लगी हुई है विदेशों की।
हम्म।
दूसरी बात यह है, जो जो आपका सवाल था कि इनके संपर्क दिनेश गोप से है या नहीं है, तो ये तो एक एजेंट है ना, ये लोग एजेंट है, ये कोई जरूरी नहीं है कि पीएलएफआई को ही सप्लाई करते होंगे, बाकी बाकी जो उग्रवादी संगठन है Jharkhand में सक्रिय, हो सकता है माओवादियों को भी करते हो, हो सकता है लिबरेशन टाइगर जो जो है पैंथर ग्रुप है तो उसको भी करते हो।
हम्म। किसी भी संगठन को कर सकते हैं।
तो ये अब छानबीन की बात है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि मामला इतना छोटा नहीं है, ये मामला बहुत बड़ा है और शायद मेरे ख्याल से ये मामला एनआईए के हाथ में जाएगा और एनआईए जिस तरीके से Jharkhand में टेरर फंडिंग की जांच कर रही है, इसकी भी जांच करेगी।
हम्म। हम्म।
और जब पाकिस्तान का हाथ होना साफ हो जाएगा तब ये मामला एनआईए के बाद बाहर भी जा सकती है, बड़ी एजेंसी।
मुझे लगता है अनूप, अनूप आपने जो एक नया एंगल जो दिया, नई जानकारी जो दी कि हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे सप्लायर जो होंगे जो कि विदेशों से हथियार लाकर सप्लाई करते होंगे, हो सकता है उनसे मुलाकात इनकी हो चुकी होगी और कुछ इन्हें सैंपल भी दिए जा चुके होंगे या फिर तस्वीरें दी गई कम से कम। तो ये ज्यादा चिंताजनक बात है कि अगर एक बार ये सप्लाई चेन फंक्शनल हो गया तो फिर तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा Jharkhand की पुलिस के लिए उसको रोक पाना।
नहीं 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 पंकज, जिस तरीके से मैंने कहा कि शुरू कहां से हुई कहानी, कहानी शुरू हुई थार से, कहानी शुरू हुई मॉन्स्टर कार से और बीएमडब्ल्यू से। तो वो जो तीन लोग पकड़े गए निशानदेही पर पकड़े गए थे, इंटरनल सूचना के आधार पर पकड़े गए थे।
हम्म।
वो लोग लेवी वसूलने गए थे दिनेश गोप के लिए। जाहिर सी बात है कि पहले काम हो चुका होगा और ये पहली बार तो करने गए नहीं होंगे।
हम्म।
पहली बार कोई किसी को लेवी लेने के लिए तो भेजेगा नहीं, इतनी महंगी गाड़ियां हैं।
बिल्कुल।
और इसकी जांच यहाँ की पुलिस जो है, Ranchi पुलिस है, वो कर चुकी है और बात साफ है कि ये कोई पहला मामला नहीं है और ये कोई नौसिखिए नहीं है। और ये इन, इन हथियारों की क्वालिटी बताती है, इन हथियारों की गुणवत्ता बताती है कि ये हथियार अचानक से कोई किसी के हाथ में नहीं दे देगा। ये सोची समझी साजिश है, एक बड़ा नेट, नेक्सस और नेटवर्क काम कर रहा
लेकिन इसमें एक चीज ये भी नजर आ रही है कि चलिए हम ए के फोर्टी टू या ए के फिफ्टी सेवन को हम पहचान लेते हैं, फिफ्टी, फोर्टी सेवन और फिफ्टी टू पहचान लेते हैं, लेकिन ये हथियार को उसका हम पहचान नहीं पा रहे। रॉकेट लॉन्चर वगैरह भी दिख रहा है, तो क्या इतनी बड़ी मंशा पाल कर रखते PLFI के उग्रवादी संगठन, PLFI उग्रवादी संगठन, कि वो इतने बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाना चाहते होंगे? इतनी तबाही, इतनी मंशा पाल कर रखे हैं क्या सब?
है। देखिए पंकज, Jharkhand जिस तरीके से जिन चुनौतियों से गुजरा है और जिन वाकयातों से गुजरा है, मुझे लगता है कि अचानक से इन हथियारों को देखने के बाद वो सारा मंजर याद आ जा रहा है।
हम्म।
पुलिस जीप उड़ जाती थी, लाशें पेड़ पे लटकी रहती थी। चाहे आप चक, चक्रधरपुर वाली सर टोंटो घाटी, I think वो उसको टोटो घाटी बोलते हैं, वहां पर पुलिस जीप को उड़ा दिया गया था, लाशें पेड़ पर पड़ी हुई थी। शिकारीपाड़ा में पोलिंग पार्टी के वैन को उड़ा दिया गया था। इसके अलावा लातेहार में पुलिस पार्टी को उड़ा दिया गया था। तो वो बंदूकों से काम वो नहीं होते हैं, वो ऐसे ही विस्फोटक हथियारों का इस्तेमाल होता है।
हम्म।
जो छोटे छोटे रॉकेट लॉन्चर दिख रहे हैं आपको, हैंड ग्रेनेड्स दिख रहे हैं, ये इन्हीं चीज़ों का सहारा लेते हैं। तो ये ये चीज़ें पहले से हैं, यहाँ पहले से हैं, लेकिन सवाल ये नहीं है, बंदूकें भी हैं यहाँ पे, ए के फोर्टी सेवन, फिफ्टी सेवन सब हैं यहाँ पे हैं, आधुनिक हथियार हैं इनके नक्सलियों के पास।
हम्म। हम्म।
कई बार बरामदगी भी हुई है। जब नक्सलियों ने सरेंडर किया है तब उन्होंने हथियार भी सरेंडर किए हैं। और हमारी पुलिस जो Jharkhand की पुलिस है, सर्च ऑपरेशन के दौरान, छापेमारी के दौरान उन्होंने हथियारों का जखीरा भी बरामद किया, उसमें भी अत्याधुनिक हथियार पकड़े गए हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि इन हथियारों का कनेक्शन कहां से है? तो ये जो कनेक्शन दिख रहा है, ये कनेक्शन खतरनाक है। क्यों?
ये पाकिस्तान का कनेक्शन जो है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये पाकिस्तान का जो कनेक्शन है ये खतरनाक है। दो तरफा एंट्री हो रही है, दो तरफा हम असुरक्षित हो रहे हैं।
हम्म।
एक तो अपने जो यहाँ Jharkhand में जो उग्रवादी संगठन है, जिस तरीके से वो अपने क्रियाकलाप को अंजाम दे रहे हैं, वो हमारे लिए घातक तो है ही, हमारी पुलिस और हमारी सेना के लिए चुनौती तो है ही, सुरक्षा बल के जवानों के लिए चुनौती तो है ही, लेकिन पाकिस्तान तो खुद ब खुद देश के लिए चुनौती बना हुआ है। तो दो तरफा जो खतरा है ये बड़ी बात है।
अच्छा अनूप, इसमें एक चीज ये भी जानना चाहेंगे आपसे कि जैसे Jharkhand का गाहे बगाहे नाम आते रहता है कि आप आईएसआईएस और तमाम तरह के स्लीपर सेल्स वगैरह काम करते हैं, क्या एक कनेक्शन ये भी हो सकता है कि उन लोगों ने खुद को मजबूत करने के लिए या फिर आ, खुद की फंडिंग कराने के लिए PLFI संपर्क किया होगा, उनके पास हथियार है, वो हथियार देके बदले में आप पैसे हमें दे दें, कुछ ऐसे कनेक्शन भी निकल सकते हैं क्या?
नहीं, देखिए, कुछ भी कहना अभी जल्दबाजी होगी, ये जांच का विषय है और उचित एजेंसी जो है, एजेंसियां हैं वो जांच करेंगी, जैसे एनआईए जैसी एजेंसियां जांच करेंगी तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाएगा। क्यों हालांकि गुंजाइशें तो बहुत बनती हैं, बहुत सारी गुंजाइशें बनती हैं, क्योंकि Jharkhand की राजधानी Ranchi से पटना ब्लास्ट के तार जुड़ चुके हैं और कई आतंकवादी वारदातों में, आतंकवादी घटनाओं में Ranchi के नाम जुड़ चुके हैं, Ranchi से Jharkhand के से तार जुड़ चुके हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अब नाम में जैसे मंजर इमाम का एक नाम ले लीजिए आप, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
देसी लॉ से प्रेशर कुकर बम मिला था, तो ऐसी चीज़ें हुई हैं, पहले हुई हैं, तो इससे इनकार नहीं किया जा सकता।
हम्म।
लेकिन फौरी तौर पर यह कह देना कि इस वजह से ये हुआ, उस वजह से ये हुआ, ये थोड़ी जल्दबाजी है।
ये थोड़ी जल्दबाजी भी होगी। और हाँ, और एक चीज ये भी लगता है कि जो भाकपा माओवादी हो या फिर जेजेएमपी हो या PLFI की बात अभी कर ले, ये लोग शायद खुद को अपडेट करना चाह रहे हो क्या इस तरीके से? क्योंकि आमतौर पर हम देखते थे कि आ, कोई भी हथियार उनके लिए चल जाता था, पुलिस को लूट लेते थे, पुलिस के छिनतई कर लेते थाने से, तो अब ये खुद को अपग्रेड करने में जुटे एक तरीके से ऐसा लग रहा है।
पंकज, ये शाश्वत प्रक्रिया है। आप देखिए, पहले आप पैसे का लेन देन कैसे करते थे और आज कैसे कर रहे हैं। आप देखिए कि पहले आप स्कूल कैसे जाते थे और आज ऑफिस कैसे आते हैं। तो ये एक सतत प्रक्रिया है और इस समाज में जितने भी जितने भी स्तर हैं और जिन जिन स्तर पे जो जो वर्ग है वो उसी रेशियो में समाज की मुख्य धारा से जुड़ता है, जुड़, जुड़े रहना चाहता है।
हम्म।
और जो पैरेलल गवर्नमेंट चलाने की कोशिश करते हैं ऐसे उग्रवादी संगठन, वो भी उसी सतत प्रक्रिया का हिस्सा है और वो भी उसी तरह अपने आप को अत्याधुनिक
बिल्कुल।
समाज की रफ्तार और जहां की रफ्तार के मुताबिक अपने आप को ढालना चाहते हैं। अब क्यों नहीं समझते हैं? हमारी पुलिस कितनी ताकतवर हुई है, बहुत ताकतवर हुई है। हमारी सुरक्षा एजेंसियां कितनी ताकतवर हुई हैं। पहले के केस सॉल्विंग रेशियो देख लीजिए और अब के केसेस सॉल्विंग रेशियो देख लीजिए। तो हमारी पुलिस अब तीसरी आंख से भी निगरानी करती है, हमारी पुलिस सर्विलांस में तेज है, हमारे पुलिस का सूचना तंत्र बहुत अत्याधुनिक है। तो हमारी पुलिस भी अगर तकनीकी रूप से मजबूत है तो भाई उग्रवादी संगठन या जो हमारा टारगेट है, जो हमारा दुश्मन है, तो वो उसी तरीके से अपनी तैयारी भी करेगा।
और हाल फिलहाल में जो आपने देखा होगा कि बहुत सारे नशे की खेपें पकड़ी गई है, गांजा, अफीम तमाम तक तस्करी। क्या जो लेवी के पैसे हैं वो लेवी के तो होंगे ही, इन पैसों का इस्तेमाल भी हो सकता है अगर इतने बड़ी संख्या में अगर ऐसे मामले सामने आ रहे हैं तो क्या जाहिर सी बात है कि फिर पैसे आ रहे होंगे उनके जरिए, तो ये काम भी हो सकता है। PLFI करवाना शुरू कर चुका है क्या?
देखिए, कोई भी ऐसा संगठन हो, चाहे राजनीतिक संगठन हो, सामाजिक संगठन हो, सबके पीछे उग्रवादी संगठन हो, सबके पीछे अर्थशास्त्र बड़ा मजबूत कड़ी है। अर्थशास्त्र बहुत अलग तरीके से काम करता है, जिसका अर्थशास्त्र जितना मजबूत वो उतना ही मजबूत।
हम्म।
अब उग्रवादियों का अर्थशास्त्र क्या है? लेवी है, अफीम की खेती है, गांजे की खेती है, ये ये सारी चीजें हैं। और जहां तक इन हथियारों को रेवेन्यू जनरेशन से जोड़ के देखा जाए तो ये ओवरऑल आप देखिए, इसको ओवरऑल आप देखिए, रेवेन्यू से जोड़ के इसको मत देखिए, इसको ये देखिए कि जो उग्रवादी संगठन है अपने आप को और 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 ताकतवर बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा हमारे हमारी हमारा जो तंत्र है उस पर हावी होने की कोशिश कर सके।
बिल्कुल।
हालांकि कोशिशें लगातार नाकामयाब होती हुई दिखाई दी हैं, क्योंकि हम सक्षम हैं, हमारी पुलिस, हमारे सुरक्षा एजेंसियां, हमारे जवान, उनका हौसला बुलंद है, वो तकनीकी रूप से सक्षम है।
हम्म।
तो ये जरूर चिंता का विषय है जिस तरीके से ये हथियार पकड़े गए हैं और इन हथियारों से जो संकेत मिलते हैं।
नहीं, मेरा मेरा कहना मतलब इत्तेफाक, क्योंकि हाल फिलहाल दिनों में बहुत ज्यादा ऐसे मामले सामने आए हैं, फिर लेवी वसूलने वाले निवेश और तमाम जो सहयोगी PLFI के वो पकड़े गए और PLFI के पास से फिर ये सब बरामद होना, ये इत्तेफाक तो नहीं हो सकता कम से कम इस वक्त अभी।
नहीं, बिल्कुल इत्तेफाक इसको कैसे कहेंगे, इत्तेफाक नहीं कहेंगे। हर तरीके से देखिए, Jharkhand में चाहे वो चतरा हो, लातेहार हो, खूंटी हो, खूंटी के आसपास के जो इलाके हैं वहां से अफीम की खेती नष्ट करने की खबरें, आप, आपने अफीम की खेती तो दिखाई, आपने कहा कि भाई नक्सली इलाकों में अफीम की खेती होती है, लेकिन अफीम की खेती नष्ट कितनी होती है ये भी तो हमने दिखाया है, ये भी हमने दिखाया है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो मैं बोल रहा हूं कि भाई अगर हम अपना संगठन चला रहे हैं या अपनी ये संस्थान चला रहे हैं तो इस संस्थान के पीछे हमारा रेवेन्यू जनरेशन का एक प्लान है। वैसे ही हर संगठन का रेवेन्यू जनरेशन का एक प्लान होता है। अब वो चल कैसे पाएंगे? वो अगर अप, अपने आप को ताकतवर बनाना चाहते हैं तो उनको उनका जब रास्ता ही गलत है तो हर चीज का रास्ता गलत होगा, रेवेन्यू जनरेशन का भी रास्ता गलत होगा। ये भी हो सकता है कि देखिए ये जो लोग पकड़े गए हैं हथियार के साथ या गाड़ियों के साथ, ये लोग नक्सली हैं कि नहीं है ये अभी तक साफ नहीं हुआ है।
हम्म। ये भी। हम्म।
ये सिर्फ एक एजेंट्स हैं या क्या है, इसकी पड़ताल चल रही है। और मुझे लगता है कि आने वाले कुछ घंटों में, आने वाले दिनों में कुछ और खुलासे होंगे इनकी निशानदेही पर, और जो हमारे सोर्सेज कह रहे हैं कि इस मामले में बहुत बड़ा खुलासा होने वाला है।
चलिए बिल्कुल। हम्म। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े, पूरी जानकारी अपनी दूर बताएगी किस तरीके से PLFI का सुप्रीमो दिनेश गोप इस वक्त Jharkhand के लिए सबसे बड़ी चुनौती बन गया है। न सिर्फ उसकी ओर से लगातार ऐसी कई घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है, बल्कि अब उसके जो गुर्गे पकड़े गए या जो एजेंट पकड़े गए उसके पास से विदेशी मोहर वाले बहुत सारे हथियार के तस्वीरें सामने आई हैं और ऐसे में लग रहा है कि PLFI हाल फिलहाल के दिनों में किसी बड़ी घटना का अंजाम देने की फिराक में भी हो सकता है और तैयारियों में जुटा हुआ है। और अब पुलिस निश्चित तौर पर अब पुलिस इसको लेकर एक बड़ी रणनीति बनाएगी।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।